कि भारती जनता पार्टी को व्यापक जन समर्थन प्राप्त नहीं है काउ बेल्ट I don't know where काउ बेल्ट है काउ बेल्ट का समर्थन जो काउ बेल्ट जिससे खा जाता है उसको इस तरह से सदन में उल्लखित करना किस खेत्र की आप बात कर रहे है हरियाणा में हम हरियाणा में जीते हैं हमने करनाठक में समर्थन प्राप्त किया है और यह ठीक है के केरल में और तामिल नाडू में हम उतने شक्तिशाली नहीं है मगर हमारा संगठन है हमें पश्रिम बंगाल में हमें 10 पर 45 ते थोड़ा कम वोट मिला हुआ है अगर आप वोट की बात करते हैं तो फिस परसेंट वोट की बात करिए फिस सदन में एक-एक बैच्ठे की पार्टी है है एक एक बैच्ठे की पार्टी और व retir हमारे साथ हमारे खिलाब जमनगट करके और अ already अंब घ्र, शुन्हें प्रियास करने का पूरा दिकार है मगर है वो एक एक व्यक्ति की पार्टी एकला चलो रहे और चलो एकला अपने चुनाओ क्षेत्र से और दिल्ली में आकर हो जाओ इखटे रहे किसलिए इखटे हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार चुभाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैंनद के हम लोगों में गए है हमने संगर्श किया है पार्टी 300 पैसे दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाव में कुकरमुक्चे की तरह से खड़ी हुने वाली पार्टी घूढ़ी है और आज हमें करता किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज्यादा सीटे नहीं लेशे के हम मानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत मिलन चाहिए राश्ट पती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सकलता नहीं मिली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोदी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सजियोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस पाफ को मत भीए अगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सहयोग देंगे या आपको आश्वासन देना चाहते ह। अगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जाना है। लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है केडूल कास के टोटल मेंबर्स है 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजेटी के तिने गए CPIM के पाँच मेंबर है CPI एक मेंबर है कॉंग्रेस पंदरा मेंबर है जनता दर साथ मेंबर है और सबसे जादा हमारे मेंबर है एस टेसी में भी शेडूल ट्राइब में भी टोटल नंबर ओक सीट इस 41 BJP 11 हमारा जनाधार नहीं है हमें लोगों का व्यापक समर्थन प्राप्त नहीं है अगर आप हमें हमें हमारे हमें छोड़कर सत्ता बनाना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाओ होगी मुझे तो उसके टिकने के लक्षण नहीं दिकाई दे पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवित लेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई कि देश का कितना लाफ कर सकेगी ये एक प्रश्ण वाचत चिन्न है हर बात के लिए आपको कॉंग्रेस के पास दोड़ना पड़ेगा और जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले चर्चा हुई थी कुछ शर्चे लगाई जा रहे है फिर चर्चा हुई कि कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके मिला तो सदर नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नायाग के साथ है हम अपने देश के देश की सेवा के कारी में जुटे रहेंगे हम संख्या भल के सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं कि जो कार हमें अपने हाथ में लिया है वो जब तक राष्ट की उजश पूरा नहीं कर लेगे तब तक विश्राम से नहीं बेचेंगे तब तक आराम से नहीं बेचेंगे मैं अपना त्यागपत्र राष्टपती महुदय को देने जा रहा हूँ अभी तो में पढ़कर दंग रह गया जब मैंने श्रीवती सोनिया जी का भाशन पढ़ा को लो ने सारे शब्द इकटे कर दिये हैं एक ही पहरा में तो बीज़े पी लड गवर्णमन ऐस शोन इसेल्फ तो बेइंकॉम्पटेंट इंसेंसितव इंस्पोंसिब और बेजरनी करप्ट राजनी के क्षेत्र में जो आपके साथ कंदे से कंधा लगा कर काम कर रहे हैं इसी देश में मतवेद होंगे उनके बारे में यापता मुल्यां करें मतवेदों को प्रकट करने का ये तरीका है ऐसा लगता है इसा लगता है कि शब्दों को खोल कर बैचे गए है और उस में से ढूंड-ढूड कर शब्दों निकाले गए हैं इंकॉप्टेंड, इंसेंस्टिव, इंर्रफ्रोंस्ट्पल लेकर ये शब्दों का खेल लई है It is a government that has betrayed the mandate of the people हम यहां लोगों से चुनके आए हैं और जब तक लोग चाहेंगे हम रहेंगे आपका mandate कौन होता है हमारा फैसल अटा करने वाला It is a government that has betrayed the mandate किस ने आपको जज़ बनाया है आप यहां तो शक्ति परीक्षण के लिए तयार नहीं है अब जब असेम्लिक के चुनाव होंगे तब हो जाएंगे दो दो हत लेकिन यह क्या है इस सब के तरीके से लड़िए इस देश की मर्यादाओं का ध्यान रखिए लेकिन असे आपकरण भी है यह लेकिन आपकरण करेंप्स परेकिन नहीं है जहां किस दो दो área झाल झाल